Hello and welcome my dear soul family. कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सभी अपने घरों में खुश हैं और अपनों के साथ सुरक्षित हैं। आज की वीडियो हम देखते हैं, आज की रीडिंग में हम देखने की कोशिश करेंगे, क्योंकि ये वीडियो जो है किस डे स्पेशल होने वाली है। इसमें हम देखेंगे, ओके, आंखों का तारा हो आप इस पर्सन का, ये कहीं इशारा कर रहे हैं। करंट फीलिंग्स को देखने की कोशिश करते हैं। पहले ही इन्होंने आंसर्स देने शुरू कर दिए हैं। कभी ऐसा हुआ है कि आप कहीं ऐसी जगह गए हो जहाँ पार्क है, नेचर है, आप किसी पेड़ के नीचे बैठ के बातें कर रहे हो, आपको तितलियाँ दिखी हों, तितलियाँ पसंद हो, हाल फिलहाल में आपने कोई तितलियाँ देखी हो, रैबिट्स किसी को यहाँ पे पसंद है, कुछ रैंडम चीज़ें यहाँ पे आ रही हैं। स्टार, आंखों का तारा, कैमल, कुछ एनिमल्स यहाँ पे नज़र आ रहे हैं। हो सकता है आपको ये बहुत ज़्यादा दिख रहे हो आजकल, किसी एनिमल्स की तस्वीर या फिर कोई कार्टून या फिर रियल लाइफ में बहुत ज़्यादा दिख रहे हो। आप एनिमल लवर हो सकते हैं जो दूसरों से बहुत प्यार करते हैं, आपको उनसे बातें करना पसंद है, उनकी भाषा समझ आती है। तो इसी के साथ अपनी रीडिंग को शुरुआत से शुरू करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि आपके पर्सन की इस समय क्या करंट फीलिंग्स है। आपके पर्सन की क्या करंट फीलिंग्स है। एक ही चीज़ को बार बार सोच रहे हैं और जितना भी कोशिश करते हैं अपने ध्यान भटकाने का, लेकिन इनका दिल है जो मानता नहीं है। यहाँ पे सामने एक दिल बन रहा है जो शायद आपको कैमरे में दिखाई दे रहा हो, जहाँ पे वैक्स गिर रही है। देखिए यहाँ से लेके और यहाँ तक ये एक दिल बन रहा है, देखिए ध्यान से। ओके, अच्छा जी, क्या छुपा रहे हैं ऐसा? अब तो जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ओके, ये पर्सन हो सकता है इमोशनली बहुत ज़्यादा मैनिपुलेट करते हो आपको। कोई चीज़ जब इनको दिखती है ना कि ये नहीं कर पा रहे हैं या कोई चीज़ ये नहीं कर पाएंगे, तो ये इमोशनली कुछ ऐसी लाइंस घुसा देते हैं या कुछ ऐसा बोल देते हैं जिससे आपका दिल जो है पिघल जाए। इस पर्सन को अच्छे तरीके से पैंतरे आते हैं, किस तरीके से आपको अपने वश में करना है या फिर किस तरीके से आपको ऐसे प्यार से बातें बोलनी है, मतलब खिसकना इस पर्सन को बहुत अच्छे तरीके से आता है। या फिर ये बोल देंगे अभी काम है, अभी ये है वो है, बहुत दिखाते हैं दुनिया को ये बहुत बिजी हैं, जबकि रियल वर्ल्ड में ये पर्सन मतलब काम इनको है लेकिन इतना भी काम नहीं जितना ये दिखा रहे हैं, इतने भी ये बिज़ी नहीं है। ये ऐसा दिखाना चाहते हैं दूसरों के सामने ऐसा जताना चाहते हैं कि ये बहुत बिज़ी हैं, ये इजीली अवेलेबल नहीं है। ऐसा वो इसीलिए करते हैं कि दूसरे इनकी कदर को समझें, दूसरे इनको ग्रांटेड ना लें, मतलब हल्के में ना लें। इस पर्सन को शो ऑफ करना बहुत पसंद है और अपनी लाइफ से विपरीत कुछ चीज़ें दिखाना भी बहुत पसंद है। मतलब रियल में वो ऐसे हैं नहीं, लेकिन स्टाइल, स्वैग, टोपी, स्वैग वाली टोपी या फिर ऐसे फंकी कपड़े पहनना इस पर्सन को बहुत पसंद है। अपने आप को थोड़ा मेंटेन करके रखना बहुत ज़्यादा पसंद है, बहुत ही ज़्यादा। और दूसरों की बातों में बहुत जल्दी आ जाते हैं ये पर्सन। लेकिन मैं देख रही हूँ आपके पर्सन के मन में जो आपके लिए फीलिंग्स है वो फेक नहीं है, वो तो बिल्कुल भी फेक नहीं है। लेकिन ये इंसान न जाने क्यों इन फीलिंग्स को कबूल करने से डरता है, क्योंकि इनको डर है कि इनको लोग जज करेंगे। आजकल होता है ना, हो सकता है इनके साथ रहने वाले लोग ऐसे हों, थोड़े सख्त टाइप्स, तो वहाँ पे उनके साथ रहते रहते ये पर्सन भी ऐसे ही दिखाना पसंद करते हैं कि हम तो बहुत सख्त हैं जी, सख्त। हो सकता है मेल फीमेल दोनों के लिए, दोनों के रिस्पेक्ट में बात करें, यहाँ पे कोई मेल ओरिएंटेड रीडिंग नहीं होती है, जेंडरलेस रीडिंग है। जैसे रेजोनेट करे वैसे लीजिएगा, क्योंकि मुझे तो बोलना है ऑब्वियसली, मुझे तो रीडिंग करनी है, तो इस तरीके से तो मुझे बताना पड़ेगा ना कोई एक लेके। तो आपके पर्सन में दोनों आते हैं, मेल भी आते हैं फीमेल भी आते हैं, जैसे रेजोनेट करे वैसे लीजिएगा, ठीक है। तो बहुत हार्श दिखाते हैं अपने आप को, बहुत ही हार्श दिखाते हैं ताकि दुनिया उनसे डरे। हो सकता है ये दुनिया के सामने ऐसे बिहेव भी करते हैं कि ये बहुत गुस्से वाले हैं, लेकिन अंदर से बहुत डरपोक हैं। सही बता रही हूँ, बहुत डरपोक हैं। यहाँ पे कुछ ऐसी चीज़ें आ रही हैं छोटी मोटी, मिल्क, हो सकता है इनको दूध दही ऐसी चीज़ें बहुत पसंद हो, या दूध पी के सोना ये सब बहुत पसंद हो, या फिर मिल्क शेक या कुछ भी रिलेटेड टू जूसेस इनको बहुत पसंद हो। मोस्ट ऑफ the time ऐसा भी लग रहा है कि ये फूडी हैं, बहुत ज़्यादा फूडी हैं आपके पर्सन। अच्छा, यहाँ पे कितने लोग फूडी हैं ये बताइए। आप फूडी हैं ना, आपके लिए एक बहुत बड़ा सरप्राइज़ है। मेरे ही एक सब्सक्राइबर ने एक फूड का चैनल खोला है और उन्होंने बहुत ही ज़्यादा अच्छी अच्छी ASMR वो डाल रहे हैं। मैंने भी देखा, मुझे बहुत पसंद आया, तो क्यों ना मैंने सोचा कि मैं आपके साथ शेयर कर दूं। ये उन्होंने रिक्वेस्ट नहीं की थी, ये मैं खुद ही कर रही हूँ, तो आप देखिएगा ज़रूर। बहुत अच्छे अच्छे, मतलब वो जो साउंड्स होती है, मुझे तो पर्सनली बहुत ज़्यादा पसंद है। जब भी टाइम मिलता है फ्री टाइम में I watch those videos, तो उसको चेकआउट ज़रूर कीजिएगा। लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। I just love it, बहुत अच्छी तरह से कर रहे हैं वो, तो देख लीजिएगा। लिंक जो है मैं दे दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। ओके, और न्यू वीडियो का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही मिल जाएगा। देख लीजिए किस तरीके से आपके पर्सन जो हैं दुनिया के सामने बहुत अच्छा दिखाने की कोशिश करते हैं। मुझे ऐसा क्यों लगता है इस पर्सन की लाइफ में बहुत ज़्यादा फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स भी मुझे नज़र आ रही है।
ओके, बहुत फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स है, हो सकता है इनके ऊपर बहुत ज़्यादा लोन्स हो, इन्हें चुकाने हो, और उसके लिए इन्होंने आपसे हेल्प भी मांगी हो। आप में से बहुत सारे लोगों ने हेल्प की भी है, लेकिन बहुत सारे लोग नहीं भी कर पाए क्योंकि उनके पास उस समय नहीं थे। लेकिन आप कोशिश ज़रूर करते थे, उनको आइडियाज़ देते थे किस तरीके से आप पैसा कमा सकते हैं, मनी वगैरह जनरेट कर सकते हैं ऑनलाइन। बहुत बार आप ऐसे सोचते थे, ऐसा उनको बताते थे, एक सपोर्ट की तरह हमेशा खड़े रहे हो। एक चीज़ और मैं बताऊं, मुझे ऐसा क्यों लगता है कि उनके पास कोई एक ऐसी चीज़ है जो आप भी अपनी लाइफ में पाना चाहते हो, इसलिए आप उनको कहीं ना कहीं बार बार देखते रहते हो या फिर आप उनको स्टॉक करते रहते हो। आपके मन में कोई एक सवाल है, या फिर हो सकता है आपके मन में थर्ड पार्टी को लेके हमेशा शक चलता रहता है, डाउट चलता रहता है कि क्या ये एक साथ हैं, ये ऐसा तो नहीं कि इनकी शादी हो गई, तो आप इनको स्टॉक करते हो। मेरे व्यूअर्स जो हैं वो बहुत ही लंबे समय से इनको स्टॉक कर रहे हैं, ठीक है। एक चीज़ मैं बताना चाहूँगी, आप लाइफ में कितनी भी आगे बढ़ जाओ, आप चाहते हो ना आपका दर्द कम हो जाए, आप चाहते हो ना अपनी तकलीफ़ कम करना, लेकिन आप अगर इसी तरीके से उनसे जुड़े रहोगे, बार बार उनको देखोगे, बार बार महसूस करोगे, दिमाग में उन्हीं की बातें डालोगे, तो एक बात बताओ, आप तो हमेशा मतलब चोट खाते ही रह जाओगे। आपकी हीलिंग कैसे होगी? आप हील कर रहे हो बट आप रोज़ उनको देख रहे हो, उनकी चीज़ें देख रहे हो, आपके मन में वो ट्रिगर नहीं होगा? बिल्कुल कर रहा है, बिल्कुल कर रहा है। आप रीडिंग्स देखो, आप गाइडेंस लो, लेकिन आप अपनी डायरेक्शन मत खो, अपने गोल्स को ऐसे अपने टाइम को ज़ाया मत करो, क्योंकि ये जो टाइम है ना, एक साल बाद, 6 महीने बाद जब आप पीछे मुड़ के देखोगे तो आप हमेशा सोचोगे कि काश उस टाइम को मैंने यूज़ कर लिया होता खुद के लिए। देखिए, पर्सन आज नहीं है कल आएंगे, वो नहीं है तो कोई और आएंगे। लाइफ कभी भी आपकी अकेले नहीं बीतेगी, ये चीज़ ध्यान से सुनिएगा, कड़वी लग सकती है। लाइफ अकेले कभी भी नहीं बीतेगी, कोई ना कोई आएगा, और कोई ना कोई आएगा तो कोई ना कोई जाएगा भी, ठीक है। लेकिन आपको ये नहीं पता कि आपकी लाइफ में कौन सी ब्लेसिंग कब आ जाए, और उसके लिए लाइफ में जगह बनानी पड़ती है, और वो जगह तब बनती है जब आप पुरानी चीज़ों को थोड़ा साफ कर देते हैं, वो जगह बनाते हैं नए के लिए। तो इसीलिए खुद के लिए ना सही तो उसके लिए कीजिए जो आज से 6 महीने बाद पीछे मुड़ के देखने वाला है, यानी कि आप ही का अस्तित्व आज से 6 महीने बाद, आज से 1 महीने बाद, आज से 1 साल बाद जब वो पीछे की ओर देखे मुड़ के, तो उसको गर्व होना चाहिए कि मैंने अपने टाइम का बहुत अच्छे तरीके से इस्तेमाल किया। जितना मैंने अपना बेस्ट दिया उससे ज़्यादा मैं बेस्ट नहीं दे सकता था या दे सकती थी। आपको लाइफ में हैप्पीनेस नहीं चाहिए, आपको चाहिए सेटिस्फैक्शन। खुश तो आप अभी भी हैं, खुश अभी क्या मतलब, आप बहुत सारे लोग तो ऐसे सोचते हैं कि तभी खुश होंगे जब मेरे पर्सन आएंगे, मुझसे बात करेंगे, सॉरी मांगेंगे। ऐसा नहीं है।
इसका मतलब आपकी ज़िंदगी की बागडोर हमेशा उन्हीं के हाथ में है। आपका यही मकसद था कि आप धरती पे इसलिए आए थे क्या किसी के पीछे हमेशा भागने के लिए? ऐसा नहीं है। अपनी जो लाइफ की जो डोर है अपने हाथों में लीजिए। अगर कोई नहीं आ रहा, दरवाज़ा बंद करना सीखिए। दरवाज़ा बंद करके देखिए, बहुत सुकून आता है। जैसे दूसरे आपके मुंह पे दरवाज़ा बंद करते हैं ना, तो उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता ज़्यादा। आप एक बार दरवाज़ा बंद करके देखिए, जब दूसरा कोई मुंह पे दरवाज़ा बंद करता है तब बहुत बुरा लगता है, इसलिए हम उसके पीछे भागे भागे जाते हैं। लेकिन आप तो दरवाज़ा बंद करके देखो, खटखटाएंगे, ज़रूर खटखटाएंगे। फिर आपके हाथ में फिर से बागडोर आपके हाथ में होगी, चॉइस आपके हाथ में होगी, वो दरवाज़ा खोलना है या नहीं खोलना है। लेकिन अपना टाइम कभी भी ज़ाया मत कीजिए, अपना टाइम कभी भी वेस्ट मत कीजिए, क्योंकि अगर आप देखेंगे ना पीछे मुड़ के और फिर भी फ्यूचर में वो चीज़ आपके साथ नहीं रही, तो आपके मन में हमेशा रिग्रेट रहेगा कि वो मेरा समय था, मेरा समय था और मैंने किसी और के इंतज़ार में वेस्ट कर दिया, जो आज भी मेरे पास नहीं है, ना वो कल थे। तो ऐसी चीज़ें आपको बिल्कुल नहीं करनी है। ये आपके लिए बहुत स्पेशल मैसेज था एंजल की तरफ से, उन्होंने मुझसे बुलवाया, मैंने आपको मैसेज दिया। तो आप खुद पर फोकस करना मत भूलिए, आप खुद के लिए काम करना मत भूलिए, क्योंकि देखिए एंट्री एग्जिट लगी रहेगी। एक इंसान है जो आपके साथ हमेशा रहेगा, जो शुरू से रहा है, जो लास्ट तक रहेगा, वो है आप, आपके सपने, आपकी मेहनत। कोई चीज़ होगी नहीं होगी वो फ्यूचर पे छोड़ दीजिए, लेकिन आप उसके लिए मेहनत भी ना करें, ये चीज़ बहुत गलत हो जाएगी। तो आपको खुद का सोचना है, अपने ड्रीम्स का सोचिए, और वो तभी कीजिए जब आप खुद करना चाहते हैं। ये सब जो काले बादल है ना, आपको हमेशा डुबाए रखते हैं प्यार मोहब्बत में। अगर ध्यान से देखा जाए, जब ये बादल छट जाएंगे ना, जब ये बादल खुल जाएंगे, हट जाएंगे, तब आपकी जब आंखें खुलेगी तब आपके पास सब कुछ होगा, बट एक चीज़ नहीं होगी, वो है बीता हुआ समय। ठीक है, बीता हुआ समय। आपने देखा होगा, वो नहीं होता एक छोटा सा सैंड का पेंडुलम जो होता है, जिसे ऐसे पलट देते हैं तो वो रेत गिरती रहती है। आप उसको ख़रीद लीजिए, ठीक है, और उसको देखते रहिए, नोटिस कीजिए। एक बार जो रेत नीचे गिर जाती है ना, वो फिर वापस ऐसे नहीं, वापस नहीं चली जाती ऊपर। टाइम बीतता जा रहा है। तो it's better focus on yourself, your health, your goals and your achievements, आपकी ग्रोथ पे। आशा करती हूँ ये रीडिंग अच्छी लगी होगी। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में न्यू वीडियो का लिंक दे दिया है, उसको जाके देख लीजिएगा। एक चीज़ और बोलना चाहूँगी, आप इस वीडियो को लाइक करके कमेंट करके ज़रूर जाइएगा और बताइएगा ज़रूर कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए God bless you and love you all.